नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक बहुत ही बड़ी अपडेट जो कि निकल कर आ रही है माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश इलाहाबाद के तरफ से। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ एक बार और कि उत्तर प्रदेश के जो बोर्ड के एग्जाम हुए थे हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के, उनका रिजल्ट बहुत दिनों से अटका हुआ था कोरोना वायरस के कारण। तो अभी CM योगी, CM योगी का ये आदेश आया है कि टेंथ और ट्वेल्थ के रिजल्ट जो है वो जल्दी से जल्दी घोषित किए जाएं। तो इनके आदेश पर दोस्तों आपके लिए मैं बताने जा रहा हूं कि माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की तरफ से क्या आपके लिए इन्फॉर्मेशन है, ये जानना आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूनिट चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपके लिए बता देना चाहता हूं कि जो रिजल्ट आपका निकला है तो आप उसको कैसे चेक करेंगे। रिजल्ट चेक करने का बहुत ही अच्छा तरीका है दोस्तों। यहाँ पर आपके लिए अपने मोबाइल में टाइप करना है एच टी टी पी एस और इस तरह से दो बिंदी लगा के दो स्लैश लगाने हैं। उसके बाद में U P M S P dot E D U dot in इस वेबसाइट पर आप जाएंगे। उसके बाद में आपके सामने उत्तर प्रदेश की जो माध्यमिक शिक्षा परिषद की ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपके सामने खुल जाएगी। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, मैं आपको वहां पर ले जाके भी दिखा देता हूं, कुछ इस तरह से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। तो जैसे ही दोस्तों आप इस वेबसाइट पर नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपके लिए यहाँ पर बहुत सारे लिंक दिए हुए होते हैं। जैसे यहाँ पर सबसे पहले आपको नंबर फर्स्ट में जो है वो लिंक आपके लिए शो होगा। तो जैसे ही आपका यहाँ पर लिंक शो होगा उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो है वो रिजल्ट डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों रिजल्ट के बारे में जो एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है जिसके बारे में मैंने बात की थी, अब उस पर चलते हैं। तो हम आ गए यहाँ पर दोस्तों, अभी एक ये अमर उजाला का ये जो न्यूज़पेपर में निकली हुई है, कब आएगा यूपी बोर्ड 2020 का रिजल्ट, छप्पन लाख से ज़्यादा विद्यार्थियों को है इंतजार। तो बहुत लंबे समय से दोस्तों ये इंतजार चला रहा था जो कि अब जाकर ख़त्म होने वाला है। यूपी, यूपी बोर्ड के दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट के लिए विद्यार्थियों को लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। इससे पहले कहा जा रहा था कि उत्तर प्रदेश के दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट जून के पहले हफ्ते में आ सकता है, लेकिन अब दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट जारी करने में और देरी हो सकती है। आपको बता दें कि इससे पहले उत्तर प्रदेश माध्यमिक बोर्ड ने घोषणा की थी कि 20 अप्रैल से कॉपियों का मूल्यांकन शुरू होगा और जून के पहले हफ्ते में परिणाम जारी कर दिए जाएंगे। हालांकि कोरोना वायरस की वजह से देश के जो हालात बन रहे हैं उसे देखते हुए ऐसा संभव नहीं लग रहा है। खुद यूपी बोर्ड के अपर सचिव शिवलाल का भी यही मानना है। तो दोस्तों जो जून के पहले हफ्ते में आपका रिजल्ट आने वाला था वो अभी कैंसिल हो गया है कोरोना वायरस के कारण। वो आपके लिए थोड़ा सा और इंतजार करना पड़ेगा। तो जैसे ही आपका रिजल्ट आएगा मैं अपने चैनल पे एक वीडियो बना के अपलोड करूंगा और आपके लिए सबसे पहले अपडेट दूंगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर कुछ बात कर लेते हैं। इंडियन एक्सप्रेस से बातचीत करते हुए शिवलाल का कहना है, जो कि माध्यमिक शिक्षा परिषद के अपर सचिव हैं, तो उनका कहना है कि हम ऐसी स्थिति में नहीं हैं कि जून के पहले हफ्ते तक दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट जारी कर सकें। उन्होंने कहा कि हमने पहले 20 अप्रैल से कापियों के मूल्यांकन कराने की सोच रखी थी और इसकी घोषणा भी की थी, लेकिन यूपी में कोरोना वायरस के बढ़ते हुए मामले और मौजूदा स्थिति को देखते हुए हमें का, हमें कापियों के मूल्यांकन का पूर्व निर्धारण शेड्यूल स्थगित करना होगा। उन्होंने कहा कि स्थगित के नियंत्रण में आते ही हम कापियों हम कापियों का मूल्यांकन शुरू कर देंगे। उन्होंने ये भी कहा कि अभी यूपी बोर्ड के अधिकारी यूपी बोर्ड ने आधिकारिक तौर पर घोषणा नहीं की है और जल्द ही इसे लेकर आधिकारिक घोषणा की जाएगी। आपको बता दें कि यूपी बोर्ड दसवीं और बारहवीं के कक्षा में करीब छप्पन लाख से ज़्यादा विद्यार्थियों को अपने रिजल्ट का इंतजार है। इस वक्त देश में 21 दिनों का लॉकडाउन चल रहा था, जो कि दोस्तों ख़त्म होने वाला है अभी। तो जैसे ही ये लॉकडाउन ख़त्म होगा तो आपका क्या होगा कि रिजल्ट के लिए आपकी कॉपियाँ चेक होने लगेंगी लगेंगी और आपके लिए जल्दी से जल्दी रिजल्ट दे दिया जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको बता चुका हूं कि आपको रिजल्ट कैसे चेक करना है। आपके लिए U P M S P dot E D U dot in पर जाकर आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों आपको हम एक चीज़ और भी बता देना चाहते हैं कि अगर आपने हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपका रिजल्ट जैसे ही अपलोड होगा मैं आपको वीडियो लाइव वीडियो में आऊँगा और आपके लिए आपका रिजल्ट चेक करके खुद बताऊँगा। तो और आपके लिए उसका अगर आप बोलेंगे तो स्क्रीनशॉट भी भेज दूंगा। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।